Mataram everyone. So we already completed half portion of atmosphere in last video. Last video में हमने एटमॉस्फेयर का आधा पोर्शन फिनिश किया, जिसमें हमने एटमॉस्फेयर की डेफिनेशन लर्न की, उसके बाद उसमें कौन सी चीज़ों का समावेश होता है, तो 78% नाइट्रोजन, 21% ऑक्सीजन और बाकी के 1% में अदर गैसेस, उसमें वाटर वेपर, डस्ट, सॉल्ट, सब माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, इन सब चीज़ों का समावेश होता है। उसके बाद हमने ओजोन लेयर के बारे में लर्न किया और कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में लर्न किया, राइट। और आज हम आगे का पोर्शन लर्न करेंगे, लेकिन उससे पहले यहाँ पे आपको एक राउंड में कुछ दिखाई दे रहा है, right, just like pie chart. ये पाई चार्ट जैसा दिख रहा है, लेकिन इसमें हमें एटमॉस्फेयर में जो गैसेस का पोर्शन है वो बताया है कि नाइट्रोजन 78% है, ऑक्सीजन ट्वेंटी टू ज़ीरो ट्वेंटी पॉइंट नाइन्टी नाइन यानी कि अप्रोक्सीमेटली 21% है, और अदर गैसेस यानी कि 0.98% यानी कि वो 1% ही हुआ। तो ये आपको है याद रखना है। तो इतना याद रखना है कि सबसे ज़्यादा कौन सा गैसेस हम, गैस हमारे पास है, नाइट्रोजन, कितना है 78। उसके बाद सेकंड नंबर पे कौन आता है, ऑक्सीजन, जो है 21%। इन दोनों को मिला के कितना होता है, 99%, राइट। तो बाकी का 1% क्या हुआ, अदर गैसेस। तो आपको इजीली याद रह जाएगा। अभी हम पैराग्राफ देखेंगे। Gases like oxygen and nitrogen keeps the living creature on the earth live alive, यानी कि ये जो गैसेस है ऑक्सीजन एंड नाइट्रोजन, उसकी मदद से हम सारे सजीव जिंदा रह सकते। क्यों? क्योंकि हम सांस लेते हैं तो उसमें क्लीन एयर चाहिए, क्लीन एयर तो नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन में ही अवेलेबल होती है, ठीक है। तो हम सारे जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स है, जैसे कि ट्रीज, ह्यूमन बीइंग्स यानी कि हम सारे मनुष्य, उसके बाद एनिमल्स एंड ट्रीज, ये सारी जो ज-, और कुछ सूक्ष्म जीव इंसेक्ट्स, ये सारे जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स है वो नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन की मदद, मदद से ही जिंदा रह सकते हैं। Nitrogen reduces the intensity of oxygen. अभी ऑक्सीजन है वो बहुत ही तीव्र वायु है, तो नाइट्रोजन क्या करता है, उसकी तीव्रता को कम कर देता है। आगे देखेंगे, water is the most important component in the atmosphere. अभी वाटर जो है वो एटमॉस्फेयर का बहुत ही महत्वपूर्ण घटक है। क्यों? क्योंकि हम सबको पता है, अ, वाटर साइकिल के बारे में, ठीक है। बारिश कैसे होती है, तो सबसे पहले बारिश में क्या होता है कि पहले इवापोरेशन होता है, ठीक है। वाटर जो होता है वो गर्म होता है और उसकी क्या बनती है, वेपन बनती है, उसकी भाप बनती है और वो आसमान में ऊपर चढ़ती है। वो जो प्रोसेस है उसको हम बोलेंगे इवापोरेशन। और उसके बाद कॉन्डेंसेशन का प्रोसेस जो होता है यानी कि घनीभवन, गाढ़ापन, दबाव होना, उसमें क्या होता है कि जो वाटर वेपन जो आसमान में ऊपर चढ़ गई है वो धीरे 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 ठंडी होती है और ऐसे मिक्स होके क्या होता है, बादल बनते हैं और उसके बाद बारिश होती है। तो इसी तरह से अगर पानी होगा हमारे पास तो ही बारिश आएगी, ठीक है। इसलिए बारिश को, ये जो एटमॉस्फेयर है, वाटर को एटमॉस्फेयर उसका बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट कहा गया है।
Due to heat, the water in the form of vapor evaporates and mix with the air which is known as a moisture. अभी पानी जो है वो उसकी भाप बनती है इवापोरेट्स की मदद से, और उसके बाद क्या होता है कि वो हवा के साथ मिलती है और उसका क्या बनता है मॉइस्चर, यानी कि उससे वो वो उसको क्या बोलते हैं मॉइस्चर, यानी कि नमी या फिर भेज भी उसको बोल सकते हैं। The process of cooling of vapour is called condensation. अभी ये जो वाटर वेपर होती है उसको ठंडी होने की प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं कंडेंसेशन, यानी कि घनीभवन या तो फिर गाढ़ापन या तो फिर दबाव। उसमें क्या होता है बारिश के बादल बनते हैं। Various forms like a moisture like few, dew, fog, clouds and precipitation, यानी कि ये ड्यू यानी कि कुछ ओस की बूंदें होती है, फॉग यानी कि धुम्मस जो सुबह सुबह कभी हमें दिखाई देता है कि हमें कुछ चीज़ें दिखाई नहीं देती, ऐसा लगता है कि जैसे ज़मीन पे बादल उतर रहा है, राइट, लेकिन वो क्या होता है वो वाटर वेपन वेपर होती है। उसके बाद फॉग, उसके बाद क्लाउड्स एंड प्रेसिपिटेशन का मीनिंग क्या होता है बारिश, वो रेन का सिमिलर वर्ड है। The effect of the atmosphere is seen on human beings in every aspects of life such as their foods, habits, clothing, habitats, color, economic activities, etcetera. अभी यहाँ पे क्या बोला गया है कि एटमॉस्फेयर में भी जो सारे चेंज होते हैं उसकी असर हमारे जीवन जीने के तरीके पे दिखाई देती है। कौन कौन सी चीज़ें पे? फूड हैबिट्स यानी कि हमारा खाना, जैसे कि समर होता है तो एटमॉस्फेयर एकदम सनी होता है तो हम कोल्ड ड्रिंक्स और वो सब खा, ज़्यादा खाते हैं ताकि हम बॉडी को कूल रख सके। उसके बाद विंटर्स जो है उसमें एटमॉस्फेयर एकदम ठंडा होता है, बहुत ही ठंडी होती है, तो हम कुछ वार्म फूड्स ज़्यादा खाते हैं, फास्ट फूड ज़्यादा खाते हैं, घी की बनी हुई चीज़ें ज़्यादा खाते हैं। इस इसकी वजह से क्या होता है हमारी बॉडी को अंदर से वार्म मिलती है। उसके बाद है क्लोथिंग्स यानी कि कपड़े। समर में हम लाइट वेट कपड़े पहनते हैं, कलर भी लाइट होता है ताकि सनरेज को कम अटैच करे, अट्रैक्ट कम करे और हमें गर्मी कम लगे। लेकिन विंटर में हम वूलन क्लोथ्स पहनते हैं और डार्क कलर के कपड़े पहनते हैं। हैबिटेट यानी कि हमारा निवास स्थान, जो हम लाइक हमें यहाँ पे बहुत कम इफेक्ट होती है, लेकिन जो लोग माउंटेन्स के नज़दीक और उन सब के नज़दीक रहते हैं जहाँ पे ज़्यादा गर्मी होती है तो वो थोड़े टाइम के लिए ट्रांसपिरेशन करके दूसरी जगह पे चले जाते हैं। जहाँ पे बहुत ठंडी होती है तो वो लोग विंटर के सीज़न में दूसरी जगह पे आ जाते हैं, लाइक कश्मीर। कश्मीर में ठंडी ज़्यादा होती है तो वहाँ के लोग क्या करेंगे जो ये इतनी सारी ठंडी अफोर्ड नहीं कर सकते तो वो विंटर के सीज़न में कहीं और रहने चले जाएंगे, ठीक है। उसके बाद है कलर, उसके बाद इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ एटसेट्रा, यानी कि बहुत सारी चीज़ों हमारी लाइफ की बहुत सारी चीज़ों पे एटमॉस्फेयर की इफेक्ट दिखाई देती है। इससे हमें पता चलता है कि एटमॉस्फेयर हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी होता है।
Many dust particles are seen in the atmosphere. अभी हवा में हमें बहुत सारे धूल के कण दिखाई देते हैं। अभी आप सोचते होंगे कि हवा में कहाँ धूल के कण दिखाई देते हैं, वो तो हम देख नहीं सकते एटमॉस्फेयर। लेकिन कभी भी कम बंद कमरे में आपको दिन के समय में कमरा बंद कर देना है, या तो फिर थोड़ी सी खिड़की खुली रखनी है, ठीक है, या तो फिर कहीं पे छेद होता है वहाँ से आपको ऐसे क्रॉस में जाके देखना है, तो वहाँ अंदर से जो प्रकाश की किरण आएगी ना, उसमें क्या दिखाई देगा आपको, छोटे छोटे कण हवा में तैर रहे ऐसा दिखाई दे रहा होगा। वो क्या होता है, डस्ट पार्टी पार्टिकल्स होता है। Spreading of sunrays are visible due to this parti particles. अभी क्या होता है कि सूर्य की किरण जो होती है ना, उसका फैलना ये डस्ट पार्टिकल्स की मदद से ही होता है। इन कणों के कारण क्या होता है, सनराइज का प्रसार हमें दिखाई देता है। It is due to dust particles that it does not suddenly turn dark after the sunset and it does not suddenly turn bring after the sunrise. अभी क्या होता है, सनसेट और सनराइज वो हमें सडनली नहीं दिखता। ऐसा नहीं होता कि चलो हम कैसे स्विच लाइट्स की ऑन करते हैं तो उजाला हो जाता है, लाइट की स्विच ऑफ कर देते हैं तो अंधेरा हो जाता है, राइट। तो सनसेट और सनराइज़ भी कुछ ऐसे ही है। सन जब राइज होता है यानी कि सूर्य जब उगता है तो धीरे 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 उगता है, ठीक है। ऐसे सडनली नहीं चलो आया और एक जगह पे जाके सेट हो गया और हमें अंधेरे से एकदम सडनली वन मिनट में उजाला हो गया, नहीं। जब सन सेट होता है तो ऐसा नहीं कि चलो सन फटाफट से फटाफट से सेट हो गया, वो धीरे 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 करके सेट होता है। तो ये हमें किन की मदद से दिखाई देता है, यह धूलों के कणों के कारण ही दिखाई देता है। यह धूलों के कणों के कारण सूर्यास्त के बाद अचानक अंधेरा नहीं होता है और सूर्योदय के बाद अचानक उज्ज्वलता नहीं होती है। The sun rays are reflected back with the help of these dust particles on the surface of the earth and we receive the lights of the sun. अभी क्या होता है, सूर्य की किरणें पृथ्वी की सतह पर इन धूल के कणों की मदद से वापस परावर्तित हो जाती है और हम सूर्य का प्रकाश हमें प्राप्त होता है। We are able to listen to the sounds due to presence of atmosphere. अभी एटमॉस्फेयर है तो हम एक दूसरे का आवाज़ सुन सकते हैं, एटमॉस्फेयर नहीं होता है तो हम कुछ बोल भी नहीं सकते क्योंकि हम सांस नहीं ले सकते और हम कुछ सुन भी नहीं सकते। It is why radio and Doordarshan telecast is possible. अभी यही कारण है कि रेडियो और दूरदर्शन का प्रसारण संभव है। तो एटमॉस्फेयर हमारी लाइफ के लिए बहुत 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 ही ज़रूरी है क्योंकि इसमें जो गैसेस है उसको हम सांस लेने में मदद हेल्प यूज़ करते हैं और वो हमें ज़िंदा रखने में हेल्प करते हैं। उसके बाद हमने वाटर के बारे में देखा, डस्ट पार्टिकल्स के बारे में देखा। तो हमारी लाइफ की बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, पूरे दिन की ऐसी दिनचर्या में बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें हम एटमॉस्फेयर को फील करते हैं, है ना। तो अभी आप ये पोर्शन अच्छे से समझ गए होंगे। आगे का जो पोर्शन है वो हम नेक्स्ट वीडियो में लर्न करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए टेक केयर एंड वंदे मातरम।